हेलो दोस्तों, तो एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है उत्तर पाठशाला में। ये लेक्चर फोर है उत्तराखंड की ऐतिहास या इतिहास की सीरीज़ के अंदर। सामान्य ज्ञान के अंदर अपना सातवां जो है वो वीडियो ये चल रहा है अभी, ठीक है। आज हम बात करेंगे दोस्तों मौखरी वंश है, हर्षवर्धन है, ह्वेनसांग है और यहाँ से कार्तिकेयपुर तक कैसे पहुँचना है इसके बारे में, ठीक है। फिर कार्तिकेयपुर या कत्यूरी को हम हर्ष के बाद वाले यानी कि अगले वीडियो के चैप्टर में देखेंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको ह्वेनसांग से संबंधित जितने प्रश्न पूछे जाते हैं वो, इसके बीच में मैं आपको थोड़ा सा नाग वंश के बारे में भी बताऊंगा और यौधेय वंश के बारे में भी बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ से आपके काफ़ी अच्छे नोट्स भी बन जाएंगे और साथ में काफ़ी सारे क्वेश्चंस भी आपके सॉल्व हो जाएंगे। एक चीज़ आपको ध्यान देनी है दोस्तों कि जब हम इनको पढ़ रहे हैं तो इनसे पहले का इतिहास जो है, जो हमने इससे पहले की वीडियो में पढ़ा था, वो जानना ज़रूरी है। देखिए, जब हम उत्तराखंड की बात करते हैं, उत्तराखंड की हिस्ट्री की बात करते हैं, इतिहास की बात करते हैं, तो हुआ क्या था कि सबसे पहले तो आपने देखा प्राचीन काल के बारे में हमने बात की कि कैसे कैसे यहाँ लोग रहते थे, उनसे रिलेटेड यहाँ हमें अलग अलग सभ्यताएं देखने के लिए मिली हैं, गुफाओं में चित्रकारियाँ मिली हैं। फिर हमने देखा कि यहाँ बहुत सारे अभिलेख भी मिले हैं, जो कभी कोई हमें महाभारत कालीन चीज़ें बताता है, कोई हमें रामायण कालीन चीज़ें बताता है। उसके बाद जब हम आगे बढ़े तो हमने देखा कि यहाँ का जो ऐतिहासिक काल है, प्राचीन काल से जो स्टार्ट होता है, वहाँ सबसे पहले कुणिंद शासक आते हैं। बहुत सारे कुणिंद जो हैं वो भारत में शासन करते हैं या उत्तराखंड में शासन करते हैं। अमोघ भूति के बारे में हम पढ़ते हैं, ठीक है। राज्ञः कुणिंदस अमोघ भूतिश महर्जस, तो ये जो है ये लिखा गया हुआ हमें मिलता है, ठीक है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हमें पता चली। उसके बाद हमने देखा कि शक संवत शुरू हुआ, यानी कि शक जो है वो आ गए। फिर हमने देखा कि कुणिंद और शकों के बाद फिर कुषाण भी आए और बहुत लंबे समय तक कुषाणों ने भी शासन किया। एक ठीक ठाक कुषाणों का शासनकाल रहा और उसके बाद जो है कुषाणों का जब यहाँ पतन हो गया तो बहुत सारे नए राजवंश हमें देखने के लिए मिले थे, ठीक है। यौधेय वगैरह जो हैं वो इसी के अंदर आते हैं, समझ में आ गया होगा। तो अब हम उसी के बारे में आगे पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले तो हमने जहाँ सीलवर्मन में छोड़ा था वहाँ से हम आगे बढ़ेंगे। उसके बाद फिर मैं हाँ, प्रत्येक राजवंश के बारे में थोड़े बहुत कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हैं जो पूछे जाते हैं उनसे रिलेटेड कुछ फैक्चुअल डाटा भी आपको दूंगा। चलिए पहले तो एक बार थोड़ा सा बुक का अध्ययन कर लेते हैं क्या कुछ है इसके अंदर। तो ये हमने पढ़ा था कि जब शीलवर्मन नाम को जो राजा था तो वो बाड़वाला यज्ञ वेदिका जो है उसका निर्माण उन्होंने कराया था और कुछ लोग उनको कुणिंद कहते हैं तो कुछ कहते हैं कि ये यौधेय थे। और उसके बाद ये कहते हैं कि जब आगे कुणिंद जो लोग हैं उन्होंने अपना कर्तृपुर राज्य की स्थापना की, उसमें उत्तराखंड आया, हिमाचल प्रदेश आया, रोहिलखंड आया, ये वाले क्षेत्र आए। फिर समुद्रगुप्त जो हैं उन्होंने प्रयाग प्रशस्ति, ध्यान से देखिएगा, समुद्रगुप्त का जो प्रयाग प्रशस्ति है उसमें उन्होंने कहा भी है कि जो कर्तृपुर राज्य है, कहने का मतलब जो कर्तृपुर राज्य किसने बनाया, कुणिंदों ने बनाया, वो गुप्त साम्राज्य की उत्तरी सीमा पर स्थित है। तो हमें ऐसे दो चीज़ें मिल गई, एक तो हमको कालशी का जो अभिलेख है वो भी मिलता है, दूसरा हमको यहाँ से ये भी पता चला, प्रयाग प्रशस्ति में भी लिखा है कि जो कर्तृपुर राज्य था, जो कि कुणिंदों का राज्य था, वो उत्तरी सीमा है गुप्त राजवंश की। तो इसका मतलब ये गुप्त राजवंश के अधीन था। फिर हमने देखा कि जो कर्तृपुर के कुणिंद शासक हैं, राजवंश हैं, उनको ख़त्म करके नागों ने उत्तराखंड पे अपना अधिकार कर लिया। तो बहुत सारे नाग मंदिर हमें उत्तराखंड में देखने के लिए मिलते हैं, जहाँ से पुष्टि होती है कि बहुत सारे नाग शासकों का भी क्या था, उत्तराखंड पर अधिकार था। ये नाग का मतलब सांप वाला नहीं है, ये नाग राजवंश से संबंधित है। एक राजवंश जो है उसका नाम नागों के नाम पे रखा गया, ठीक है। फिर क्या हुआ कि जब छठवीं शताब्दी का उत्तरार्ध चल रहा था तो कन्नौज के अंदर मौखरी राजवंश ने नागों की सत्ता को समाप्त कर दिया। तो इस तरीके से नागों के बाद मौखरी राजवंश ने उत्तराखंड पर अधिकार कर लिया। नाग आए, नागों के बाद अब मौखरी राजवंश जो है उसने जो है अपना राजवंश स्थापित कर लिया। जब मौखरी राजा जो थे ग्रहवर्मा, जब इनकी हत्या हो गई तो इनको जो बहनोई थे वो थे हर्षवर्धन। ये थानेश्वर के राजा थे, बहुत फेमस राजा थे। इनकी कहानी भी मैं आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे हर्षवर्धन ने उत्तराखंड पर अपना अधिकार स्थापित किया। जब ग्रहवर्मा की हत्या हो जाती है तो उनके जो बहनोई थे हर्षवर्धन, उनके अधीन ये राज्य फिर उत्तराखंड का आ जाता है। ध्यान दीजिएगा कि हर्षवर्धन ने यह हत्या नहीं की थी, ये मैं पूरी कहानी आपको आज की वीडियो में सुनाऊंगा। तो ग्रहवर्मा की हत्या के बाद हर्षवर्धन के अधीन जो है वो राज्य आ गया था। यहाँ पे आप देख लीजिए कि पर्वतीय राजकुमारी से विवाह जो है हर्षवर्धन ने किया था, तो इसलिए ग्रहवर्मा के बहनोई जो थे वो हर्षवर्धन ही थे। तो इस तरीके से हर्षवर्धन उत्तराखंड में आ गए। अब जब हर्षवर्धन का शासन उत्तराखंड में शुरू हुआ तो इसका वर्णन दो जगह से हमें मिलेगा। एक तो बाणभट्ट का जो हर्षचरित है उसमें पूरा हर्ष के चरित्र, हर्ष का ही वर्णन है, और दूसरा जो है हर्षचरित में ही लिखा गया है कि जो हर्ष है उसके समय में एक चीन का यात्री ह्वेनसांग भारत आया था, ठीक है। अब ये जो ह्वेनसांग है इसने हिमालय के लिए एक शब्द यूज किया, पॉलीहिमोपुलो, ये आपको याद रखना है, या इसको बाद में ब्रह्मपुर कहा गया। पॉलीहिमोपुलो ये जो राज्य है ये क्या है, ब्रह्मपुर है, यानी कि ये हिमालय में आया था ह्वेनसांग। उसके बाद ह्वेनसांग ने यह भी लिखा है कि बौद्ध धर्म के लिए काफ़ी प्रसिद्ध जो है वो पॉलीहिमोपुलो है, यानी कि ब्रह्मपुर है। उसके बाद उन्होंने ये भी बताया है कि यहाँ पर पांच बौद्ध विहार थे, बिहार नहीं विहार थे। तो इसका मतलब जो चीन यात्री ह्वेनसांग है उसने हर्ष के काल में उत्तराखंड में जो है कदम रखे थे, और उसने जो नाम रखा ब्रह्मपुर का वो क्या रखा, पॉलीहिमोपुलो। और उसने कहा कि यहाँ पांच जो है बौद्ध विहार हैं, ये बौद्ध धर्म के लिए बहुत प्रसिद्ध है।
हरिद्वार के लिए जो ह्वेनसांग ने लिखा है वो क्या है कि भागीरथी नदी के किनारे हरिद्वार है और इस ये लगभग 20 ली, ली के बराबर है। ये 20 ली जो है ये चीन की कोई यूनिट है नापने की, तो इसने कहा 20 ली जो है ये चीनी माप है। ली लीटर वाला लीटर नहीं है, ये ली जो चाइनीज़ लैंग्वेज टाइप की होती है, ली ची पी, उस तरीके से ली है। तो लगभग 20 ली चीनी माप के घेरे के अंदर है हरिद्वार नगर, ठीक है। इसके बाद जो कर्निंघम है ये अंग्रेजी इतिहासकार रहे हैं, इन्होंने भी कहा है कि जो आधुनिक गढ़वाल है और वर्तमान का कुमाऊं है, यानी कि उत्तराखंड का कुल मिला के क्षेत्र, इस पूरे भाग को ब्रह्मपुर माना गया है। इसी पूरे भाग को कर्निंघम भी कहते हैं कि यही जो है वो ब्रह्मपुर है। कौन सा ब्रह्मपुर है? तो यहाँ आप देखेंगे ये वाला जो ब्रह्मपुर है, हर्ष के समय में ह्वेनसांग ने जिस क्षेत्र को आपका ब्रह्मपुर कहा था उसी को कर्निंघम ने कहा है कि यही वो क्षेत्र है जो आधुनिक गढ़वाल और कुमाऊं है। यहाँ से हमें क्या पता चला कि जो उत्तराखंड है वही अपना क्या है, वही अपना ब्रह्मपुर है, ठीक है। फिर बहुराजकता का युग आता है। इस युग में हर्ष की मृत्यु के बाद के जो युग है उसको इस युग में रखा जाता है। यहाँ पे क्या होता है, उत्तराखंड में कई छोटे-छोटे राज्य बन जाते हैं और ये एक तरीके से टूट जाता है। और ये राज्य टूटने का वर्णन भी किसने किया है, ह्वेनसांग ने अपने ग्रंथों में किया है। जब सैन्य शक्ति का अभाव होने लगा तो दुर्बल राजाओं ने सुरक्षा के लिए छोटे-छोटे कोटों या फिर गढ़ों का निर्माण भी शुरू कर लिया था। तो इस तरीके से फिर हमें दिखेगा कि जैसे हम मध्यकाल की तरफ आएंगे धीरे धीरे आप देखेंगे कि चंद राजवंश वगैरह हमें दिखने लग जाएंगे, बशर्ते कि इससे पहले एक बड़ा ही महत्वपूर्ण राजवंश हम पढ़ेंगे, कत्यूरी या फिर जिसे हम कार्तिकेयपुर राजवंश कहते हैं। अब जो छोटे-छोटे राज्य बने अगर हम उन्हें देखें तो उसमें ब्रह्मपुर है, शत्रुघ्न है और गोविषाण है, ये क्षेत्र बने थे। ये गोविषाण का नाम तो आपने सुना ही होगा, ठीक है। तो जब ये इलाके बनने लगे तो क्या हुआ, अपना ब्रह्मपुर का क्षेत्र बना, अपना गोविषाण का क्षेत्र बना और जो अपना शत्रुघ्न क्षेत्र है, इस तरीके से उत्तराखंड डिवाइड हो गया। इनमें सबसे बड़ा जो इलाका था वो ब्रह्मपुर का इलाका था। और ब्रह्मपुर में अगर आप देखेंगे तो पौरवों का शासन आपको देखने के लिए मिलेगा। पौरवों का शासन, ये पौरवों में विष्णुवर्मन प्रथम है, वृषभवर्मन है, अग्निवर्मन, द्युतिवर्मन, विष्णुवर्मन, इनका नाम आता है, ठीक है। तो ये पौरव जो थे इनका शासन किस पर था, ब्रह्मपुर पर था। इसी तरीके से शत्रुघ्न और गोविषाण, काशीपुर वाला जो रीजन है, ठीक है, और इधर इधर वाला जो रीजन है, इस तरीके से, इस तरीके से एक तरीके से उत्तराखंड बढ़ गया था, आप कह सकते हैं। इस तरीके से आप देखेंगे कि उत्तराखंड के तीन टुकड़े या तीन भाग जो है अलग-अलग शासकों के अधीन चले गए थे, ब्रह्मपुर, शत्रुघ्न और गोविषाण के रूप में। इसके बाद बहुत सारे बाह्य आक्रमण उत्तराखंड पे हुए। देखिए ना कि यूनिटी जब टूटेगी, एक यूनाइटेड उत्तराखंड है, हर्ष के समय तक आपने देखा अच्छा खासा शासन जो है उत्तराखंड के ऊपर चल रहा है, जो डिवाइड हो गया। और इस डिवाइड होने से नुकसान ये हुआ कि जो उत्तराखंड है उसके ऊपर भी बाह्य आक्रमण होने लगे, जिसमें कि चौहान राजा जो है विग्रहराज, इन्होंने भी आक्रमण किया। और जो दक्षिण का उत्तराखंड है ठीक है, दक्षिण वाला जो उत्तराखंड है उस पर कब्जा कर लिया और कुछ तोमर राजाओं ने पूर्वी उत्तराखंड पर कब्जा कर लिया। तो इस तरीके से अगर आप देखेंगे तो अपना जो उत्तराखंड का रीजन है उसके इस वाले भाग पे अगर आप देखें तो तोमर राजाओं ने कब्जा कर लिया और यहाँ आपके चौहान नरेश जो थे विग्रहराज, उनका कब्जा हो गया था। तो इस तरीके से उत्तराखंड में विग्रहराज, तोमर राज, ठीक है, ये दो तरीके से चौहान नरेश और तोमर राजवंश ये है, इनका भी शासन उत्तराखंड के अंदर हमको देखने के लिए मिलता है। चलिए, इतना शायद समझ में आ चुका होगा, ठीक है। चलिए अब देखिए, यौधेय वंश के बारे में मैंने आपको बताया था, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे यौधेय वंश की बात करते हैं, चलिए तो देखिए यौधेय से पहले आपको थोड़ी सी जानकारी इस हायरार्की की याद होनी चाहिए कि सबसे पहले कौन सा राजवंश आया, फिर कौन सा आया। तो सबसे पहले आपको दिखेंगे कुणिंद शासक। कुणिंदों में अगर आप देखेंगे तो अमोघभूति जो है काफ़ी फेमस हैं, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो कुणिंद शासन के बाद जो आएगा वो आएगा आपका शक वंश। जो शक राजवंश है इसके बारे में आपको पता है, मैदानी जो इलाके हैं उनमें इनका शासन चल रहा था और शक संवत इन्होंने शुरू किया था। सूर्य मंदिर जो है वो इन्हीं से संबंधित है। आशेक है, गोमित्र है, हरदत्त है, शिवदत्त है, ऐसे राजाओं के नाम भी हमको यहाँ से मिले हुए हैं, जो अल्मोड़ा की मुद्राएं थी उनमें मिले हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपको पता चल गया कि कुणिंद आए, कुणिंदों के बाद शक आ गए आपके, ठीक है, शक कुणिंद, ठीक है, कुणिंदों के बाद आ गए शक। उसके बाद अगर आपसे पूछा जाए तो आप कहेंगे सर फिर कुषाण आए, ठीक है, तो कुषाणों का शासन आता है। कुषाणों के शासन के बाद उसके बाद फिर आप देखेंगे कि जो कुषाण आए थे उनके समय में फिर कुछ नए नए शासन जो हैं वो बनने लगे थे उत्तराखंड के अंदर, ठीक है। इसमें आप ये नहीं कहेंगे कि ये टोटल ख़त्म हो गए, क्योंकि बाद में आपको इनके और देखने के लिए मिलेंगे, लेकिन यहाँ तक जो है आपके राजवंश बिल्कुल प्रॉपर चले थे। उसके बाद फिर उत्तराखंड में कुछ बहुत हमको भाग ऐसे टूटते हुए दिखाई दिए। फिर हमने देखा चौहान भी आ गए, तोमर भी आ गए, तो यौधेय वंश उनमें से है, ठीक है। यौधेय वंश जौनसार, शिमला, कांगड़ा, कागो, कालो का डंडा, इन स्थानों पे क्या मिली है, इनकी मुद्राएं प्राप्त हुई हैं। और इन सिक्कों में भी क्या है, ब्राह्मी लिपि में लिखा गया है। क्या लिखा गया है, यौधेय जस्पजय लिखा गया है, ठीक है। इससे पहले भी मैंने आपको बताया था कि जो आपका ये अमोघभूति के समय है उसमें भी क्या लिखा गया था, राज्ञः कुणिंदश अमोघभूतिश महजरस, ठीक है। तो ये जो है ये उससे पहले भी लिखा जा चुका है, जो, जो मुद्राएं हैं, जो सिक्के हैं उनके ऊपर यौधेयों के उसमें भी लिखा गया था, तो यौधेय गजस्पजय लिखा गया है, ठीक है। तो यहाँ से हमें क्या पता चला कि यौधेय राजवंश भी उत्तराखंड के अंदर एग्जिस्ट करती है, यौधेय डायनेस्टी भी जो है वो उत्तराखंड के अंदर है। इतना शायद आपकी समझ में यहाँ से आ चुका होगा। तो ये यौधेय गजस्पजय आपको याद रख लेना है। फिर परवर्ती कुणिंद या उत्तरवर्ती कुणिंद जिनको कहा जाता है, इनका भी वर्णन आता है, क्योंकि जिस समय ये थे आपके कुषाण थे और यौधेय थे, उसके बाद भी कुणिंद कहीं ना कहीं उत्तराखंड के अंदर थे। कुणिंदों को आप पूरा नहीं हटा पाए हैं, कहीं ना कहीं कुणिंद हैं।
और कुषाण और यौधेय के साथ साथ कुणिंद भी हैं, क्योंकि हमको दिखता है कि कुषाणों के बाद की मुद्राएं जो हैं उनमें भी कहीं ना कहीं कुणिंद फिर से दिखते हैं, ठीक है। तो मतलब इसके बाद भी कहीं ना कहीं वो पहली जो डायनेस्टी है वो एग्जिस्ट कर रही है उत्तराखंड के अंदर। पौड़ी का दुगट्टा है और यहाँ से भानु और रावण इसके नाम के ताम्र की मुद्राएं मिली हैं। तो इससे क्या पता चला कि कुणिंद जो हैं, जो कि पहले शासक हुआ करते थे, उत्तराखंड की पहली राजनीतिक शक्ति है, वो काफ़ी समय बाद भी एग्जिस्ट करती है। समझ गए? तो काफ़ी समय बाद भी एग्जिस्ट करती है। कुणिंद, यौधेय ये सब जो हैं ये आपस में एक साथ रहते हैं, कुषाण रहते हैं, यौधेय रहते हैं, तो इन्हीं के समय में कुणिंद भी आपके रहते हैं। इतना शायद आप लोगों की समझ में आ चुका है कि ये तीनों जो हैं एक साथ एक समय पे एग्जिस्ट कर रहे हैं। अब गोविषाण का मित्र वंश जो है इसके बारे में थोड़ा सा सुन लीजिए। ये जो मित्र वंश है इसका भी हमको जिक्र मिलता है। गोविषाण का मतलब क्या है? काशीपुर वाला जो क्षेत्र, ठीक है, मिव वंश या मित्र वंश जो है उसके शासक जो हैं वो माने जाते हैं काशीपुर के तराई क्षेत्र में, ठीक है। माओ जो है, माओ मित्र यहाँ जो राजा थे वो है, ऐसे पृथ्वी मित्र हैं, यहाँ के फेमस राजा हैं, ठीक है। इन दोनों शासकों के बारे में पता कैसे चला? कैसे पता चला? तो हमें इनके बारे में ईंट से पता चला। एक ईंट जो है उसके ऊपर इनके बारे में इन्होंने जो है लिखित साक्ष्य इनके मिले हैं, अभिलेख मिले हैं। पृथ्वी मित्र और माओ मित्र दो शासकों के ईंटों के अभिलेख जो हैं हमको प्राप्त हुए हैं, पृथ्वी मित्र, माओ मित्र। चलिए, ये दो शासक गोविषाण से रिलेटेड हैं और मित्र वंश के हैं, समझ गए। और यही जो मित्र वंश हैं, ये इनके ईंट अभिलेख, मैंने आपको ईंटों के अभिलेखों के बारे में पहले बताया हुआ है। इनके ईंट अभिलेख हमें प्राप्त होते हैं गोविषाण से ही, यानी कि काशीपुर वाले रीजन से ही इनके ईंट अभिलेख हमको मिलते हैं। इतना समझ में आया? तो अब ये जो मित्रवंश, ये जो मित्रवंश है ये गया कहाँ, ये विलुप्त कहाँ हो गया? तो ये विलय जो है इसका गुप्तों में हो गया। जो गुप्त वंश था उसमें विलय हो गए, उसमें जाकर के मिल गए। तो जो मित्र वंश था ये गुप्त वंश में जाकर के आपका मिल जाता है, ठीक हो गया। तो इस तरीके से गोविषाण का मित्र वंश भी आपको थोड़ा बहुत देख लेना है, क्योंकि ये भी एग्जिस्टिंग बॉडी है। छगलेश राजवंश है, छगलेश डायनेस्टी, ये भी एग्जिस्ट करती थी, ठीक है। इसकी जानकारी भी हमको कहाँ से मिलती है? जो अपना लाखामंडल अभिलेख है वहाँ से हमको इसकी जानकारी मिलती है छगलेश राजवंश की, ठीक है। ये जो इलाका है आपका छगलेश राजवंश का, ये यमुना प्रदेश के आसपास का इलाका है। यमुना प्रदेश बोले तो आपका जो यहाँ देहरादून वाला जो इलाका है, देहरादून ऊपर थोड़ा उत्तरकाशी का क्षेत्र है, जो यहाँ से जो यमुना नदी बहती है उसके आसपास के क्षेत्र में जो है छगलेश राजवंश एग्जिस्ट करता था, छगलेश डायनेस्टी। और इसके जो राजा मिलते हैं वो है नरपति, ठीक है, जयदास, अचल, नामछत, गुहेश, छगलेश, ये राजा हैं। इनके बारे में कहाँ वर्णन मिलेगा आपको? नरपति, अचल, नाम, गुहेश, छगलेश, ये सारे कहाँ मिलेंगे आपको? लाखा मंडल के अंदर इनका जो है छगलेश राजवंश के रूप में देखने के लिए हमको दिखेंगे, ठीक है। तो इतने में छगलेश राजवंश भी थोड़ा बहुत एक छोटा सा इसके प्रश्न अगर आ गए तो। फिर एक सिंहपुर और यदुराज वंश, ठीक है, यदुराज ये आपको यौधेय से मिलता हुआ दिख रहा होगा, है ना। इनकी राजधानी सिंहपुर थी, ठीक है, इनकी राजधानी सिंहपुर थी।
ईश्वरा का जो लाखामंडल का अभिलेख है वहाँ से हमको इसकी जानकारी मिलती है कि ये वंश एग्जिस्ट करता था और बारह शासकों के नाम उसके अंदर लिखे गए हैं अभिलेख में बाकायदा। इनकी राजधानी सिंहपुर थी, ये मैंने आपको बता दिया, वो इसी अभिलेख से पता चला हमको, ठीक है। इसमें एक बड़ा फेमस और शक्तिशाली शासक भास्कर वर्मन, ये नाम आपको याद रख लेना है। और इसके अलावा एक कैलाश मंदिर भी इनका बनाया है, वहाँ पर यह अभिलेख है लाखा मंडल के अंदर, ठीक है। फिर नागवंश, इसके बारे में मैंने कहा था आपको बताऊंगा मैं, नाग डायनेस्टी के बारे में, ठीक है ना। तो नाग डायनेस्टी के बारे में आपको मैं बताऊंगा, ये मैंने आपसे कहा है। तो उत्तराखंड के अंदर नाग पूजा होती है, नाग मंदिर है, ये सब क्या बताते हैं कि उत्तराखंड में नागवंश एग्जिस्ट करता था, ठीक है ना। तो नागवंश जो है ये था, हिमालय से चमोली तक पूरा का पूरा फैला हुआ था। कश्मीर, उत्तराखंड, तिब्बत, पिथौरागढ़, चमोली, नागपुर, नागालैंड, यहाँ नाग थे। इनकी भाषा क्या थी? तो नागा भाषा इनकी थी, ठीक है। और इन्होंने बहुत सारे मंदिर बनाए हैं नाग देवता के, और नागलोक का वर्णन उसमें मिलता है हमको। और इसके अलावा अगर आप इनकी वंशावली देखना चाहें, कैसे ये वंश जो है आगे बढ़ता है, तो आप कश्मीर अनंतनाग से इनके बारे में ज़्यादा जानकारी भी ले सकते हैं। अनंतनाग है, रोशनाग, ठीक है, वासुकी नाग कैलाश पर्वत, तक्षक नाग तक्षशिला और पिंगल नाग कश्मीर। यहाँ से हमको क्या पता चलता है, इनके अलग अलग बारे में जानकारी हमें मिल सकती है, ठीक है। ये चीज़ें आपको देखनी है। इसके अलावा दो और स्रोत हैं, एक तो है आपका जो दो मुख्य स्रोत हैं उसमें से जम्मू कश्मीर का है शुद्ध महादेव का त्रिशूल मंदिर, ठीक है, ये एक अभिलेख है शुद्ध महादेव का त्रिशूल मंदिर। दूसरा गोरखपुर चमोली में आपको दिखाई देगा रुद्र महादेव का त्रिशूल अभिलेख, रुद्र महादेव का त्रिशूल अभिलेख गोरखपुर चमोली। ये दो बड़े सोर्स हैं जहाँ से नागवंश का पता चल सके, ठीक है। यहाँ से भी हम नागवंश की जानकारी ले सकते हैं। कुछ प्रमुख नाग मंदिर भी देख लीजिए जो आपको याद रखने हैं। एक तो पिथौरागढ़ के अंदर बेरीनाग वाले रीजन में बहुत सारे मंदिर आपको देखने के लिए मिलेंगे। सेम मुखेम टिहरी काफ़ी फेमस मंदिर है, ठीक है। इसके अलावा चंपावत के अंदर दोस्तों आपको नाग मंदिर मिलेगा कल्याण चंद का बनाया हुआ। 1663 के अंदर कल्याण चंद्र का बनाया नाग मंदिर चंपावत के अंदर, ये भी मिलेगा आपको। बाकी के प्रमाण देख लीजिए, गोपेश्वर का जो त्रिशूल अभिलेख है वहाँ से चार राजाओं के बारे में भी हमें जानकारी मिलती है। स्कंद, अंशु, विभु, गणपति, ये सब क्या थे? नाग राजा हुआ करते थे। स्कंद नाग, अंशु नाग, विभु नाग, गणपति नाग, ये सबसे शक्तिशाली शासक भी था इसमें से गणपति नाग। इस तरीके से हमें पता चलता है कि उत्तराखंड में नाग वंश के भी शासक हुआ करते थे। और भी जगह है उत्तराखंड में भी नागवंश एग्जिस्ट करता था। इतना यहाँ से आपको क्लियर हो चुका होगा, ठीक है। चलिए नागवंश क्लियर हो गया। अच्छा, अब देखिए जो अपना नागवंश के प्रमाण मिले उनमें तो हमें चार राजाओं का वर्णन जो है वो मिल जाता है, ठीक है। इन चारों के बारे में भी हमने देख लिया कि ये कभी पूछ लिया जाए तो हम इनके बारे में लिख सकते हैं आसानी से, इसका आंसर जो है हम दे सकते हैं, ठीक है। कोई भी प्रश्न आए इसका आंसर आप दे दोगे नागवंश से रिलेटेड, ठीक है। बहुत ज़्यादा डीप इसके बारे में आपसे नहीं पूछेगा, नागवंश से रिलेटेड खासकर बहुत ज़्यादा टफ क्वेश्चन इससे बनने के चांसेस कम हैं। सीधा अगर इससे रिलेटेड कोई इन्हीं में से पूछ ले तो ज़्यादा अच्छी बात है, आप आंसर जो है आसानी से इसका कर पाएंगे। मौखरी वंश देख लीजिए, बड़ा फेमस है।
जब नागवंश खत्म हुआ, नागों की सत्ता जो समाप्त हुई उत्तराखंड में, तो मौखरियों ने उत्तराखंड में अपना शासन कर लिया। मौखरी इनकी राजधानी कन्नौज थी, ठीक है। तो इसमें जो राजा था ग्रहवर्मन, ठीक है, या नाम याद रखिएगा, मौखरी राजवंश का एक राजा हुआ करता था जिसका नाम है ग्रहवर्मन। और इसका जो विवाह है वो किससे हुआ? तो वो हुआ हर्षवर्धन की बहन राजश्री से। वो कौन थे? थानेश्वर के राजा थे और पुष्यभूति या वर्धन वंश से संबंधित थे। तो इस तरीके से हर्षवर्धन की बहन राजश्री और राजश्री का विवाह ग्रहवर्मन से हो गया। ग्रहवर्मन कौन है? मान के चलिए उत्तराखंड के राजा हैं। उत्तराखंड के राजा ग्रहवर्मन हैं, कन्नौज उनकी राजधानी है। उन्होंने शादी कर ली किससे? राजश्री से। राजश्री कौन है? ये हर्षवर्धन की बहन है। तो इस तरीके से हर्षवर्धन और ग्रहवर्मन का रिश्ता बन गया। समझ गए इतना? हर्षवर्धन और ग्रहवर्मन रिश्ता बन गया उत्तराखंड के ग्रहवर्मन का। इनका जो है आपका क्या बन गया, एक रिश्ता बन चुका है, रिलेशनशिप बन चुकी है। वर्धन वंश जो है और मौखरी वंश वाला जो है, इनके रिश्ते बन गए। अब होता क्या है दोस्तों इसी बीच कि ग्रहवर्मन उत्तराखंड के राजा हैं, ठीक है, तो उत्तराखंड पर शासन कर रहे हैं। और इसी समय में क्या होता है, गौड़ जो है या बंगाल का जो राजा है शंशाक जो है, ये राजा ग्रहवर्मन की हत्या कर देता है। गौड़ राजवंश से संबंधित है शंशाक, ठीक है, ये याद रखिएगा शंशाक। ये राजा है बंगाल का। ये क्या करता है, ग्रहवर्मन की हत्या कर देता है। ग्रहवर्मन कौन है? उत्तराखंड के राजा हैं। जब इनकी हत्या हो जाती है तो ये राजश्री को बंदी बना लेते हैं। अब राजश्री तो बहन है किसकी? हर्षवर्धन की। तो हर्षवर्धन उन्हें बचाने भी आएंगे और बदला लेने भी आएंगे ग्रहवर्मन की हत्या का। तो इस तरीके से क्या होता है, जो हर्षवर्धन है वो कहाँ, कन्नौज आ जाते हैं। क्यों आएंगे? राजश्री को बंदी जो है उनको बचाने के लिए। तो हर्षवर्धन कन्नौज आ गए और कन्नौज आएंगे तो उनका युद्ध होगा। युद्ध एक तरीके से उन्होंने शंशाक की हत्या कर दी। तो इस तरीके से कन्नौज अब किसके अधीन हो गया? अब कन्नौज पर कब्जा किसका हो गया आपका? हर्षवर्धन का। समझ गए? अब हर्षवर्धन या वर्धन वंश उत्तराखंड में शासक बन गए। इस तरीके से हम कहेंगे कि उत्तराखंड में अब जो है हर्षवर्धन का अधिकार हो चुका है। कन्नौज को अब जब अपने अधीन कर लिया गया तो उत्तराखंड में किसका शासन हो गया? हर्षवर्धन का। तो इस तरीके से पुष्यभूति वंश जो है इस डायनेस्टी का उत्तराखंड में शासन आता है, या हर्षवर्धन वंश भी जिसको हम कह देते हैं। इसके बारे में आप थोड़ा सा देख लीजिए कि जो बाणभट्ट ने लिखी है हर्षचरित्र नाम की किताब, हर्षचरित्र भी कहते हैं, इसमें हमें हर्षवर्धन के बारे में पता चलता है कि उन्होंने एक पर्वतीय कन्या से शादी की थी। ह्वेनसांग जब हर्षवर्धन भारत आए, उत्तराखंड में घूमने के लिए आए थे, तो ह्वेनसांग भी उनके साथ आए थे, इसके बारे में पता चलता है। जन्म हुआ था 590 में, 606 से 647 तक शासन किया था इन्होंने। राजधानी थानेश्वर थी इनकी, ठीक है। शिलादित्य की उपाधि भी इनको दी गई थी, ये भी देखना है। और हर पाँच साल में ये प्रयाग में एक धार्मिक सम्मेलन का आयोजन भी करते थे, जिसमें भू राजस्व प्रणाली इन्होंने चलाई थी। सामंती प्रणाली भी थी, मतलब वही, ठीक है। एक कुशल राजनीतिज्ञ थे, शक्तिशाली राजा थे, ऑब्वियस सी बात है, बहुत सारे युद्ध जीते। लेकिन एक चीज़ और है, अपना एक युद्ध ये हार गए थे। तो नर्मदा नदी के किनारे एक युद्ध हुआ था चालुक्य राजा से।
चालुक्य राजा थे पुलकेशिन द्वितीय, उनसे ये युद्ध हार गए थे अपना। और ये वर्णन एहोल अभिलेख में मिलता है, कर्नाटक में एहोल अभिलेख है एक, ठीक है, कर्नाटक का एहोल अभिलेख है, वहाँ ये वर्णन लिखा गया है कि जो हर्षवर्धन थे वो पुलकेशिन द्वितीय से युद्ध हार गए थे। लेकिन इसके बाद भी हम ये कहेंगे कि जो हर्षवर्धन है, ठीक है, दक्षिण भारत में वो युद्ध हुआ था, हर्षवर्धन जो हैं वो अपने अंतिम शक्तिशाली हिंदू शासक के रूप में भी जाने जाते हैं, ठीक है। और ध्यान दीजिएगा कि वर्धन वंश की जो है वो डायनेस्टी उत्तराखंड में थी। अच्छा, ह्वेनसांग ने एक पुस्तक लिखी इसी दौरान, शी यू की, ठीक है, और इसमें उत्तराखंड को क्या लिखा उन्होंने, उत्तराखंड को उन्होंने लिखा पॉलीहिमोपुलो, ठीक है, ऐसे ही हरिद्वार को भी लिखा उन्होंने मोयुलो। तो बृहत्पुर जो राज्य है, बृहत्पुर के बारे में उन्होंने लिखा कि ये बौद्ध धर्म के लिए बड़ा फेमस है, पांच बौद्ध विहार हैं। हरिद्वार को लिखा मोयुलो, मयूरपुर जिसको कह देते हैं, इंपॉर्टेंट है, पूछा भी गया है, ठीक है। और मौखरी वंश का जो क्षेत्र है हर्षवर्धन के द्वारा एक सामंत यशोवर्मन देख रहा है, ये उन्होंने कहा था। कहने का मतलब क्या हुआ, हर्षवर्धन खुद राजा ना होकर के अपना एक सामंत यशोवर्मन जो है उसको उत्तराखंड का राज्य दिया हुआ है। और जब इनकी मृत्यु हो गई हर्षवर्धन की तो चार भाग उत्तराखंड के बने। प्रॉपरली हम तीन पढ़ते हैं, बृहत्पुर, शत्रुघ्न नगर और गोविषाण, ये तीन हम पढ़ते हैं, ठीक है। बृहत्पुर, शत्रुघ्न नगर, गोविषाण। एक कल्याण वर्मन का राज्य जो है वो भी बरकरार रहेगा, उसको कुछ नहीं हुआ है। तो चार हिस्से उत्तराखंड के आप एक तरीके से कह सकते हैं। किसके समय पे, हर्षवर्धन जो थे उनकी मृत्यु के बाद उत्तराखंड इन चार भागों में देखने के लिए मिलेगा, बृहत्पुर, शत्रुघ्न नगर, गोविषाण और कल्याण वर्मन का राज्य, ठीक है। इतने तक में शायद कोई दिक्कत आप लोगों को नहीं होगी, क्लियर हो चुके होंगे ये, ठीक हो गया। तो एक बिल्कुल सीरीज से आपका हिस्ट्री जो है ऐसे चलते रहे तो ज़्यादा मज़ा आएगा। चलिए, बाकी आपको पता ही है कैसे आपको क्या करना है, ठीक है। व्हाट्सएप का नंबर है, ठीक है, कमेंट सेक्शन के अंदर देख लीजिएगा, लिंक मिल जाएगा आपको, व्हाट्सएप का मिल जाएगा, टेलीग्राम का मिल जाएगा, ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। बाकी अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से जुड़िए, ठीक है, इंस्टा है, ट्विटर है, ठीक है। और बाकी आपको पता ही है, कमेंट सेक्शन में आपको बताना है कि वीडियो आपको कैसी लगी गाइस, ठीक है। होप सो समझ आई होगी। Well thank you, till next video.